जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। Adipurush के चर्चे आने वाले कुछ दिनों में लगातार होने वाले हैं। भाई बात ही ऐसी है, ओपनिंग इसकी काफ़ी शानदार हुई है। कल जो आंकड़े निकलकर सामने आए थे उसमें बताया गया रहा था करीब छप्पन हज़ार टिकट जो हैं बिक चुके हैं और इनकी वैल्यूएशन करीब करीब पौने दो करोड़ की है। चालीस से पचास करोड़ की ओपनिंग का एक अनुमान लगाया जा रहा है Adipurush से। लेकिन इन सब के बीच में एक बड़ा सवाल ये उठता है कि आखिर एक हारी हुई कहानी या यूं कह लें एक ऐसा ट्रेलर टीजर जो कि रिलीज होते ही पब्लिक के सामने मतलब ट्रोल होने का शिकार हो गया, वो कैसे पूरी की पूरी घटना को इतनी पॉजिटिविटी में बदल सकता है, इस बारे में हर कोई जानने के लिए उत्सुक है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अभी कुछ दिनों पहले हम लोगों ने MBA Chaiwala के ऊपर बात करी थी, जिसमें कि हमने बात करी थी कि भैया वो किस तरीके से मतलब कंट्रोवर्सीज में फंसा हुआ है, स्कैम के उसके ऊपर आरोप लग रहे हैं। इसके ऊपर जब हम लोगों ने उससे जाकर बात करी तब हमें और भी कुछ जानकारियां खुद प्रफुल्ल बिल्लोरे से भी मिली। उसके ऊपर पूरा एक वीडियो बनाकर मैंने अपने चैनल के ऊपर डाला, जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ आई बटन पर भी मिल जाएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और ये कोशिश है जानने की क्या वाकई में प्रफुल्ल बिल्लोरे के ऊपर जो आरोप लग रहे हैं MBA Chaiwala के रूप में, क्या वो सही हैं या गलत। दरअसल प्रभास के लीड रोल वाली रामायण पर बेस्ड फिल्म Adipurush जब से अनाउंस हुई है तभी से जनता में इसे लेकर बहुत जोरदार एक्साइटमेंट है। वीएफएक्स, मोशन कैप्चर और लाइव एक्शन जैसी शानदार टेक्नोलॉजी से लैस हो चुका सिनेमा अब पर्दे पर एक ऐसी दुनिया खड़ी कर सकता है जिस अब तक किसी ने कल्पना शायद करी ही नहीं थी। ऐसे में रामायण की कहानी का ऐसे ग्रैंड सिनेमैटिक स्केल के साथ बड़े पर्दे पर आना अपने आप में एक बड़ा इवेंट है। इस इवेंट को शानदार बनाने में कोई कसर ना रह जाए, मेकर्स भी इस बात की पूरी तैयारी कर रहे हैं। प्रभास, कृति सेनन, सनी सिंह जैसे सितारों के साथ राम, सीता और लक्ष्मण समेत तमाम माइथोलॉजिकल किरदार बड़ी स्क्रीन पर इस तरह उतरने वाले हैं जैसे वे आपके सामने सांस ले रहे हों। भारत भर में पूजे जाने वाले रामायण को थिएटर्स में कितनी भीड़ मिलेगी इसका अंदाजा लगा पाना मुश्किल नहीं है। लेकिन Adipurush की रिलीज को एक शानदार सिनेमैटिक इवेंट बनाने में मेकर्स भी अपनी तरफ से कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ रहे। Adipurush की शुरुआत से ही मेकर्स ने इस बात का पूरा ध्यान रखा है कि फिल्म के लिए थिएटर्स में खूब भीड़ लगाकर जनता पहुंचे और उसके लिए शुरू से ही उनका मार्केटिंग प्लान एक चीज पर फोकस करता है, जनता से कनेक्शन। दरअसल Adipurush के पहले टीजर को याद अगर करें तो इसे जनता से उतना अद्भुत माहौल नहीं मिला था जितना अब बन रहा है, लेकिन फिल्म को लेकर आज जो माहौल है वो बताता है कि ये थिएटर्स में बड़ा धमाल कर सकती है। आइए अब जरा बात कर लेते हैं कि आखिर मेकर्स ने कैसे Adipurush के लिए जनता में एक इतना पॉजिटिव माहौल क्रिएट किया है। दरअसल पिछले साल अक्टूबर में जब Adipurush का टीजर शेयर किया गया था तो फैंस ने इसकी हद से ज्यादा ट्रोलिंग कर दी थी। कईयों ने तो इसे कार्टून मूवी तक बता डाला था। लेकिन रिपोर्ट्स के हिसाब से 500 करोड़ के बजट में बनी फिल्म मेकर्स ने जनता की बात सुनी और फिल्म की प्रमोशन को बीच में रोककर पहले अपने कंटेंट पर दोबारा काम किया। मेकर्स ने फिल्म के स्पेशल इफेक्ट्स पर काम करने के लिए बाकायदा जनता से समय मांगा और बेहतर विजुअल्स के साथ लौटने का वादा किया। 9 मई को मेकर्स ने बेहतर विजुअल्स वाला ट्रेलर रिलीज किया तो Adipurush का इंतजार कर रहे फैंस को इसका पूरा सपोर्ट मिला। हालांकि उसके बावजूद भी लोगों ने रावण को लेकर सवाल किया पर उसका किसी ने जवाब नहीं दिया।
लोगों को फिल्म का पूरा लुक और फील उसके बावजूद भी पसंद आया। 6 जून को रिलीज हुए एक्शन ट्रेलर की बात तो Adipurush के लिए जनता में उत्साह अलग ही लेवल पर पहुंच गया है। इस ट्रेलर के बाद लगने लगा कि Adipurush वो फिल्म है जिसे बड़ी स्क्रीन पर अच्छे साउंड में देखना एक मजेदार एक्सपीरियंस होने वाला है। Adipurush का पहला टीजर सीधा प्रभु श्री राम की नगरी अयोध्या में लॉन्च किया गया था। इस मौके पर फिल्म की पूरी टीम वहां मौजूद रही। मई में फिल्म का हिंदी ट्रेलर मुंबई में और तेलुगु ट्रेलर हैदराबाद में लॉन्च किया गया। Adipurush का आखिरी ट्रेलर, जिसे एक्शन ट्रेलर भी कहा गया, तिरुपति में लॉन्च हुआ। ये सभी इवेंट बहुत बड़े स्केल पर हुए और ये प्रमोशनल इवेंट से ज्यादा फैन इवेंट थे। हर इवेंट में आम जनता को ज्यादा से ज्यादा शामिल करने पर ध्यान दिया गया और इसी चीज ने Adipurush को शुरू से ही काफी ज्यादा सपोर्ट भी दिलवाया। रामायण भारतीय जनता में भक्तिभाव जगाने वाली एक गाथा है। दूरदर्शन पर रामायण सीरियल टेलीकास्ट होने पर लोगों का टीवी के आगे सिर झुकाना, टीवी के सामने अगरबत्ती जलाना आम बात हो चुकी थी। ऐसे में रामायण पर बन रही फिल्म को लेकर जनता का प्रभु श्री राम के लिए भक्तिभाव भी बहुत महत्वपूर्ण चीज है। रामायण को लेकर एक मिथक यह भी है कि जहां भी राम कथा होती है वहां उनके अनन्य भक्त हनुमान जी जरूर पहुंचते हैं। ठीक इसी तर्ज पर मेकर्स ने अनाउंस किया है कि वो हर थिएटर में एक सीट भगवान हनुमान के नाम पर खाली छोड़ेंगे। इस अनाउंसमेंट ने फिल्म को बहुत चर्चा दिलवाई। बड़े पर्दे पर भक्तिभाव ने राम कथा देखने पहुंच रही जनता के लिए ये अनाउंसमेंट बेहद अपील। Adipurush की रिलीज डेट अब और करीब आने वाली है। एक नई अनाउंसमेंट खूब चर्चा में आई है। दरअसल कार्तिकेय टू के प्रोड्यूसर अभिषेक अग्रवाल ने अनाउंस किया है कि वो सरकारी स्कूल के छात्रों, अनाथालयों और वृद्धाश्रमों में Adipurush के दस हजार से भी ज्यादा टिकट्स फ्री में बांटेंगे। अभिषेक के बाद से Bollywood star Ranbir Kapoor, RRR star Ramcharan और सिंगर अनन्या बिरला भी इसी तरह Adipurush के दस दस हजार टिकट फ्री बांटने की अनाउंसमेंट ऑलरेडी कर चुके हैं। तेलंगाना के एक फिल्म इवेंट कंपनी ने राज्य के हर गांव में, हर राम मंदिर में एक सौ एक टिकट देने की अनाउंसमेंट करी। Adipurush भगवान राम की कहानी है और लोगों तक इसे पहुंचाना भी कई लोगों का अपना श्रद्धा भाव है। इस भाव से हटके देखें, अभिषेक, रणबीर, रामचरण, अनन्या को मिलकर मिलाकर ही Adipurush के चालीस हजार से ज्यादा टिकट्स बिकने तय हैं। यानी फिल्म के टोटल कलेक्शन में एक बड़ा हिस्सा इस भक्ति भाव से भी आ रहा है। हिंदी फिल्म के लिए सबसे बड़ा ओपनिंग कलेक्शन, सबसे बड़ा ओपनिंग वीकेंड, एक दिन में सत्तर करोड़ से ज्यादा कमाई, सबसे बड़ा हिंदी कलेक्शन और सबसे तेज सौ, दो सौ, तीन सौ करोड़, ये सब उन रिकॉर्ड्स में से कुछ बड़े रिकॉर्ड्स हैं जो इस साल बदल गए। दरअसल शाहरुख खान की पठान इस साल जनवरी में रिलीज हुई और इसने बॉक्स ऑफिस के बहुत सारे रिकॉर्ड्स पलट दिए। उस समय पठान के कलेक्शन को देखते हुए यह कहना बहुत मुश्किल था कि जल्दी ही कोई फिल्म इसे चैलेंज कर पाएगी, लेकिन Adipurush को जिस तरह का रिस्पॉन्स मिल रहा है वो कुछ और इशारा कर रहा है और उम्मीद की जा रही है कि Adipurush पहले दिन बहुत जबरदस्त एडवांस बुकिंग के साथ शुरुआत करने वाली है। इसका सीधा फायदा फिल्म के ओपनिंग कलेक्शन को होगा। रामायण पर आधारित कहानी होने से फिल्म को लेकर एक धार्मिक रंग भी जनता में असर दिखाएगा और हर एक ग्रुप में परिवार के साथ, बच्चों के साथ फिल्म देखने वाली ऑडियंस का सपोर्ट भी पूरा रहेगा।
Adipurush के टीजर लॉन्च से लेकर आखिरी ट्रेलर लॉन्च तक राम भक्ति का पूरा ध्यान रखा गया। फिल्म की टैगलाइन ही जय श्री राम है और इसी नाम का फिल्म का टाइटल ट्रैक बहुत जबरदस्त पॉपुलर भी हो रहा है। ये सब देखते हुए अनुमान लगाया जा रहा है कि Adipurush पहले दिन 40 से 45 करोड़ की रेंज में कलेक्शन कर सकती है और अगर आप फिल्म के विजुअल्स जनता के ऊपर असर डाल पाए तो एक पॉजिटिव वर्ड ऑफ माउथ बनेगा जो कोई भी कमाल दिखा सकता है। मतलब उसकी तो आप कोई लेंथ ही तय नहीं कर सकते। कोई बड़ी बात नहीं होगी अगर पहले दिन Adipurush का कलेक्शन 50 करोड़ की रेंज में पहुंचता नजर आए। फिल्म की रिलीज को अब तक सिर्फ तीन दिन ही बचे और एडवांस बुकिंग तेजी से बढ़ रही है। अब सारा खेल जनता के मूड पर है। ये देखना दिलचस्प होने वाला है कि पहले पठान के जलवे से बदले रिकॉर्ड्स को क्या Adipurush फिर से पलट पाएगी। इसका जवाब हमें 16 जून के बाद जरूर मिल जाएगा। हाल फिलहाल में तो इस मूवी का जो बज़ चल रहा है उसके सामने किसी का भी टिक पाना काफी ज्यादा मुश्किलात भरा हो गया है। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।
को ट्रोल किया ये झुका नहीं, इसको पनौती बोला ये झुका नहीं, और अभी तक पनौती बोल रहे हो। यूनिकॉर्न को गाली दे रहे हो। अभी एक बहुत अच्छा शार्क टैंक शो आ रहा था, उसको आपने गाली दी, उनके शार्क्स को आपने गाली दी। हाँ। आप इस देश का सबसे बड़ा ग्रुप अडानी ग्रुप जो सेकंड वेल्थीएस्ट है उसको आप गाली दे रहे हो। आप लोकल बिजनेसमैन को गाली दे रहे हो, आप MBA Chaiwala को गाली दे रहे हो, आप यूट्यूबर्स को गाली दे रहे हो, आप क्रिएटर्स को गाली दे रहे हो, आप मोटिवेशनल स्पीकर को गाली दे रहे हो, जो आदमी अपने कोर्स बेच रहा है उसको गाली दे रहे हो, जो अपनी चाय बेच रहा है उसको आप गाली दे रहे हो, कोई आदमी अपना परफ्यूम बेच रहा है उसको गाली दे रहे हो। तो मुझे ये, आप क्रिकेटर्स को, आपने शुभमन गिल को नहीं छोड़ा। मेरे, मैं फ्लाइट में जाता हूँ अभी तो मेरे पीछे से लोग हूटिंग करते कि फ्रॉड जा रहा है, मेरे को पता है क्या मैं उसे भिड़ू क्या, बहुत मेरे को प्रताड़ित किया मेरे को जिस हिसाब से प्रेशर दिया, मेरे को कभी लगता है मैं चालीस बयालीस साल का एक बड़ा पॉलिटिशियन हूँ जिसके पीछे दुश्मन लगा है।
मतलब ये जो
आज की दुनिया में वीडियोस पे आपको भरोसा नहीं करना चाहिए। इस देश को पता नहीं कौन लोग, कौन लोग है खोखला करने की कोशिश कर रहे हैं, हर चीज को हिट कर रहे हैं। तू दो हजार करोड़ का नुकसान करके बता।
माफिया है सर, ये माफिया है, ये वर्ड में बोलूंगा माफिया है।
हाँ। मैंने आपको गाली दी, मैंने आपको फ्रॉड घोषित किया, मैंने आपको फेक बोला, मैंने आपको स्कैमर बोला, मैंने आपको ज्ञान ही दिया ना, आप तो मैं ही परेशान हो गया मेरे को कि वो ज्ञान फिर से।